नमस्कार, Sujas Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अश्विनी सरोही। एक नजर हेडलाइंस पर। हर वर्ग की उन्नति के लिए प्रतिबद्ध राज्य सरकार आपणो अग्रणी राजस्थान बनाने के लिए लिए जा रहे अहम फैसले। 6000 से ज्यादा मिनी आंगनबाड़ियां होंगी मुख्य आंगनबाड़ी में क्रमोन्नत, उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने दी स्वीकृति। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की एसीएस ने ली समीक्षा बैठक, कहा आमजन को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करना राज्य सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता। आपनो अग्रणी राजस्थान के ध्येय वाक्य को साकार करने के लिए मुख्यमंत्री श्री bhajanlal sharma के नेतृत्व में राज्य सरकार प्रतिबद्धता के साथ काम कर रही है। प्रदेश के हर वर्ग को ध्यान में रखते हुए महत्वपूर्ण फैसले लिए जा रहे हैं। खासतौर से मजदूर, युवा, महिला और किसानों से संबंधित निर्णय कर उन्हें राहत प्रदान की जा रही है। राज्य सरकार सत्तर हजार सरकारी पदों पर भर्ती कर युवाओं को रोजगार उपलब्ध करवाएगी, साथ ही उनके कौशल में वृद्धि कर उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जाएगा। वहीं पेपर लीक के मामलों में युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने वालों पर कड़ी कार्रवाई की जा रही है, जबकि प्रदेश को गैंगवॉर से मुक्त करने के लिए एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स गठित की गई है। उधर तिहत्तर लाख परिवारों की महिलाओं को चार सौ पचास रुपए में गैस सिलेंडर, गेहूं की एमएसपी पर एक सौ पच्चीस रुपए का अतिरिक्त बोनस और किसान सम्मान निधि की राशि में दो हजार रुपए की बढ़ोतरी जैसे कई जन कल्याणकारी निर्णय भी लिए गए हैं।
हमारी किसान, मजदूर, युवा, महिला की सरकार। किसानों के साथ हमने वायदा किया कि किसान सम्मान निधि बना बढ़ाने का हम काम करेंगे। हमने पहले चरण में 2000 रुपए बढ़ा करके हमने 8000 बढ़ाने का काम किया है। जो हमने किसानों से वायदा किया उसको भी हम पूरा करने जा रहे हैं। हमने वायदा किया हमारी सरकार आएगी, हम साढ़े चार सौ रुपए में सिलेंडर देंगे। एक जनवरी से हमने तिहत्तर लाख से ऊपर महिलाओं को साढ़े चार सौ रुपए में सिलेंडर देना प्रारंभ कर दिया है। जिन्होंने युवाओं के साथ कुठाराघात किया है, हम उनको छोड़ने वाले नहीं हैं।
उप मुख्यमंत्री दिया कुमारी ने समेकित बाल विकास सेवाओं के सुदृढ़ीकरण के लिए 6,204 मिनी आंगनबाड़ियों को क्रमोन्नत कर मुख्य आंगनबाड़ी बनाए जाने की स्वीकृति दी है। उन्होंने महिला एवं बाल विकास विभाग के शासन सचिव को निर्देश दिए हैं कि क्रमोन्नत आंगनबाड़ियों को 1 मार्च 2024 से शुरू कर दिया जाए। उप मुख्यमंत्री ने बताया कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के विजन के अनुसार राज्य सरकार मुख्यमंत्री श्री bhajanlal sharma के नेतृत्व में बालक बालिकाओं के स्वस्थ, शिक्षित व सुपोषित विकास और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए प्रतिबद्ध है। मिनी आंगनबाड़ियों के मुख्य आंगनबाड़ियों में क्रमोन्नत होने से जहां माताओं और बच्चों को सुपोषित भोजन मिलना आसान हो जाएगा, वहीं बच्चों को शाला पूर्व शिक्षा भी अच्छे से मिल सकेगी।
चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की अतिरिक्त मुख्य सचिव श्रीमती शुभ्रा सिंह ने कहा कि स्वास्थ्य का क्षेत्र राज्य सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता में है और यह आमजन के जीवन से जुड़ा हुआ संवेदनशील विभाग है। विभाग के सभी अधिकारी, चिकित्सक और पैरामेडिकल स्टाफ पूरी प्रतिबद्धता और टीम भावना के साथ काम करें। आमजन का जीवन बचाना ही हमारा पहला और आखिरी लक्ष्य होना चाहिए। श्रीमती सिंह मंगलवार को स्वास्थ्य भवन में चिकित्सा व्यवस्थाओं के सुदृढ़ीकरण के संबंध में आयोजित वीसी को संबोधित कर रही थी। उन्होंने कहा कि अस्पतालों में रोगियों और परिजनों के साथ अच्छा व्यवहार करें, उपचार के दौरान पूरी सजगता और संवेदनशीलता बरतें। जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग के शासन सचिव डॉक्टर समित शर्मा ने कहा कि प्रदेश में गिरता भूजल स्तर चिंता का विषय है। जल संचयन सहित अन्य विधियों से भूजल स्तर में सुधार करना आज की सबसे बड़ी जरूरत है। इसके लिए अटल भूजल योजना मील का पत्थर साबित होगी, लेकिन इसके लिए योजना के तहत शत प्रतिशत लक्ष्यों को हासिल करना होगा। डॉक्टर शर्मा ने ये बात मंगलवार को जयपुर के राजस्थान इंटरनेशनल सेंटर में अटल भूजल योजना के तहत आयोजित एक दिवसीय आमुखीकरण कार्यशाला की अध्यक्षता करते हुए कही। ग्रामीण विकास विभाग के तत्वाधान में महात्मा गांधी नरेगा योजना के तहत नवाचारों को लेकर मंगलवार को एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में योजना के प्रभावी क्रियान्वयन और स्थानीय स्थिति की आवश्यकता के अनुसार नवाचारों पर विस्तार से चर्चा की गई। विभिन्न जिलों के मुख्य कार्यकारी अधिकारियों और अन्य जिला स्तरीय अधिकारियों ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कार्यशाला में भाग लिया। Sujas Bulletin में फिलहाल इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।